चलिए आज बनाते हैं झटपट, आसान और स्वादिष्ट kabuli matar और aloo ki sabji. आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें, सभी को काफ़ी पसंद आएंगे। हमारी वीडियो आपको अच्छी लगेगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। तो चलिए रेसिपी बनाना हम शुरू करते हैं। हमें गैस पे चढ़ा देना है कुकर को, इसमें डाल देना है दो आलू को। ये मीडियम साइज़ के आलू है, इसका छिलका हटाकर डालना है। आधा कप हमें भिगोए हुए मटर लेना है, इसे पाँच से छः घंटे के लिए भिगो देना है। आप ओवरनाइट के लिए भी भिगो सकते हैं। अभी हमें इसमें डाल देना है पानी, मटर के ऊपर तक हमें पानी डालना है। इसमें डाल देना है आधा छोटी चम्मच नमक, जिससे मटर काफ़ी जल्दी पक जाते हैं। आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देना है। कुकर का ढक्कन लगाकर इसे तीन से चार विसिल आने तक पकाना है। कुकर का प्रेशर निकल चुका है। अभी हमें कुकर का ढक्कन हटा लेना है और मटर को चेक कर लेना है कि सॉफ्ट हुए हैं कि नहीं। तो देख सकते हैं मटर एकदम सॉफ्ट हो चुके हैं। अभी हमें गैस पे चढ़ा देना है कढ़ाई को। इसमें डाल देना है तीन से चार चम्मच जितना तेल। तेल गरम हो चुके हैं। वन फोर छोटी चम्मच हमें जीरा डालना है। जीरा को ब्राउन होने देना है। अभी हमें इसमें दो तेज पत्ता डाल देना है। चुटकी जितना हमें हींग डालना है, इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। दो मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज डालना है। इसे हमें चला लेना है। अभी हमें गैस का फ्लेम मीडियम रखना है। थोड़े थोड़े देर में चलाते हुए हमें प्याज को हल्का ब्राउन होने तक भूनना है। इसे भूनने में लगभग डेढ़ से दो मिनट का समय लगेगा। प्याज हल्का भून चुके हैं, इसमें डाल देना है एक चम्मच जितना कूटी हुई लहसुन, अदरक और हरी मिर्च को। इन सबको चला लेना है। इन सबको हमें आधा मिनट के लिए भूनना है, जिससे लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का जो खट्टापन का टेस्ट रहेगा वो समाप्त हो जाएंगे। थोड़ी थोड़ी देर में हमें इन सबको चला लेना है। ये अच्छे से भून चुके हैं। अभी हमें इसमें डाल देना है एक बड़ा साइज़ का कटा हुआ टमाटर। आप टमाटर का प्यूरी भी ले सकते हैं। इसमें डाल देना है नमक। नमक मटर में भी डला हुआ है तो बहुत ज़्यादा ना डालें, आप अपने स्वाद अनुसार डालें। वन फोर छोटी चम्मच हमें डाल देना है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे कलर बहुत ही बढ़िया आ जाएगा। एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, वन फोर छोटी चम्मच जीरा पाउडर, वन फोर छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर भी डला हुआ है तो बहुत ज़्यादा ना डालें। अभी हमें इन सबको चला लेना है।
गैस का फ्लेम हमें लो रखना है। धीमे धीमे हीट पर ही हमें मसाले को भूनना है। इसमें एक चम्मच जितना डाल देना है कसूरी मेथी को, हल्का क्रश करके डालिएगा, इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। मसाले को हमें थोड़े थोड़े देर में चला लेना है। नमक डालने से टमाटर काफ़ी जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं और मसाले भी अच्छे से भुन चुके हैं। टमाटर को हमें हल्का मैश कर लेना है और अभी हमें इसमें डाल देना है उबाले हुए आलू को कट करके। इसे हमें चला लेना है। अभी हमें गैस का फ्लेम मीडियम कर लेना है। थोड़े थोड़े देर में चलाते हुए हमें आलू को लगभग एक मिनट के लिए भूनना है। जितने अच्छे से आप सब्जियों और मसालों को भूनिएगा उतना ही टेस्टी आपका रेसिपी बनेगा। इसे भूनते हुए लगभग एक मिनट हो चुके हैं। ये अच्छे से भून चुके हैं। अभी हमें इसमें डाल देना है उबाले हुए मटर को। इसे हमें मिक्स कर लेना है। अभी ये काफ़ी थिक है तो इसमें हमें डाल देना है पानी। हमें इसमें आधा ग्लास जितना पानी डालना है, लगभग डेढ़ सौ एम एल जितना। अभी हमें इसमें डाल देना है एक छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर। गरम मसाला ज़रूर डालिएगा, इससे टेस्ट काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। अभी हमें इसे मिक्स कर लेना है। कढ़ाई का ढक्कन लगाकर इसे लो हीट पर चार से पाँच मिनट के लिए पकाना है। इसे पकते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं। कढ़ाई का ढक्कन हटा लेना है। तो देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी kabuli matar और आलू की सब्जी बनकर तैयार है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। आप इसे रोटी, चावल, पूड़ी, पराठे के साथ सर्व करें, सभी को काफ़ी पसंद आएंगे। हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा ये रेसिपी आपको कैसा लगा, आपके फैमिली वालों को कैसा लगा। Thank you for watching.